घर और kitchen के काम सभी महिलाओं को करने ही होते हैं, जिसमें कि बहुत ज़्यादा टाइम कंज्यूम हो जाता है। तो क्यों ना हमें कुछ टिप्स एंड trick को फॉलो करना चाहिए जिससे कि घंटों के काम सिर्फ और सिर्फ मिनटों में हो जाएं। तो फ्रेंड्स, आज मैं आप लोगों के लिए कुछ टिप्स एंड trick लेकर के आई हूँ। तो चलो फ्रेंड्स, स्टार्ट करते हैं। आज की जो फर्स्ट टिप है वो बहुत ज़्यादा कारगर है, बहुत ज़्यादा काम की है, बहुत ज़्यादा यूज़ किया है। तो चलो फ्रेंड्स, आज मैं बताती हूँ। हमें लेना है एक प्याज, मीडियम साइज़ का ले सकते हैं, बड़े साइज़ का ले सकते हैं। उसे हमने बीच में से इस तरीके से स्लाइड्स कट कर ली हैं। आप 4 से 5 स्लाइड कट करिएगा एक प्याज की। उसके बाद हमें इस प्याज का करना क्या है आज मैं बताती हूँ। जो हमारा गैस स्टोव होता है वहाँ पर हमें कहीं थोड़ी थोड़ी दूरी पर हमें ये रख देना है। ये हमने क्यों रखा है, जब भी हम एक हफ्ते के लिए, 2 हफ्ते के लिए अपने घर से बाहर जाते हैं तो हम kitchen को साफ़ सुथरी करके जाते हैं, लेकिन बाद में छिपकलियाँ आती हैं, कॉकरोच आते हैं, जिससे कि हमारी गैस स्टोव गंदी हो जाती है। अब चलते हैं आज के सेकंड टिप की तरफ, जो कि है टमाटर की। हमें एक टमाटर लेना है और उसे अच्छे से हमें ग्रेड कर लेना है, जो ग्रेडर होता है उससे। अब इसका यूज़ क्या है वो भी मैं आज आप लोगों को बता देती हूँ। महिलाएं अक्सर करके हमेशा घर के काम, बाहर के काम देखती रहती हैं, जिससे कि वो अपने आप को बिल्कुल भी टाइम नहीं दे पाती हैं और उनकी त्वचा है दिनों दिन ख़राब होने लगती है, वो उम्र से पहले ही एजड लगने लगती हैं। तो क्यों ना हम छोटे छोटे टिप्स को फॉलो करें जिससे कि हमारे फेस पे भी एक अलग ग्लो रहे। तो टमाटर आप ग्रेट करें, उसका जो रस होता है, उसका जो पल्प होता है, उसे आप फेस पर लगाइएगा और 10 मिनट के लिए छोड़ दीजिए। 10 मिनट बाद आप नॉर्मल पानी से फेस वॉश करिएगा, फिर देखिएगा आपका चेहरा क्या चमकेगा, बहुत शाइनिंग हो जाएगा, बहुत ग्लोइंग हो जाएगा। आप लोग ये वाली trick ज़रूर आजमाइएगा। और फ्रेंड्स, आपको अगर कोई सी भी टिप्स अच्छी लगे तो प्लीज़ वीडियो को लाइक ज़रूर कर देना और चैनल पे फर्स्ट टाइम आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब भी कर लेना और ज़्यादा से ज़्यादा अपने फैमिली एंड फ्रेंड के साथ वीडियो को शेयर करना। तो फ्रेंड्स, इस तरीके मैं आपको हाथ पर लगा करके दिखा रही हूँ, आप फेस पर लगा सकते हैं, अपने बॉडी पर लगा सकते हैं। ये वाली टिप बहुत ज़्यादा काम की है, हमें वीक में ये 2 बार ज़रूर करना चाहिए। अब चलते हैं आज की नेक्स्ट टिप की तरफ। ये टिप डिमांडेड है। तो काफ़ी लोगों के कमेंट आए थे कि कॉकरोच भगाने का कोई कारगर उपाय बताइएगा। तो आज जो टिप एंड trick बता रही हूँ, ये मैं कॉकरोच भगाने की कारगर टिप एंड trick आप लोगों के साथ शेयर कर रही हूँ। यहाँ हमें क्या करना है, 2 चम्मच गेहूं का आटा लेना है, आप चाहें तो बेसन भी ले सकते हैं। आधा चम्मच हमें इसमें बेकिंग सोडा डालना है, जो मीठा सोडा होता है वो। इन सब चीज़ों को मिला करके हमें इससे पानी से एक पेस्ट बना लेना है थिक सा। वैसे तो मीठा सोडा सभी के kitchen में होता ही है, अगर आपके पास मीठा सोडा ना हो तो आप यहाँ डिटर्जेंट पाउडर भी ऐड कर सकते हैं, उसमें भी सोडा होता है।
अब इसे हमें क्या करना है, एक कागज़ लेना है, कोई सा भी बेकार कागज़ ले सकते हैं और उस पर ये पेस्ट लगा दें। अक्सर करके कॉकरोच हमारी kitchen से ही आते हैं, सिंक एरिया से और गैस के आसपास ही घूमते हैं, क्योंकि वहाँ खाने की चीज़ें होती हैं। तो हमें इसको कागज़ के टुकड़ों को हमें गैस के नीचे, सिंक एरिया पे या जहाँ जहाँ आपको कॉकरोच का आने की जगह लगे वहाँ वहाँ इसे रख दीजिए। आप चाहें तो इसमें ग्लू भी डाल सकते हैं, लेकिन ग्लू थोड़ा ज़्यादा हो जाएगा। क्या होता है कि उस पर कॉकरोच चिपक जाएंगे, जिससे कि उनकी मौत भी हो सकती है। अब चलते हैं आज की नेक्स्ट टिप की तरफ। ये वाली टिप सभी महिलाओं को बहुत ज़्यादा पसंद आने वाली है, लिखवा कर ले लीजिए। सभी महिलाएं अक्सर करके क्या होता है कि पार्टी में जाती हैं, उस टाइम पर देखती हैं कि मैचिंग की उन्हें नेल पेंट लगानी है। अगर वो साड़ी पहनने से पहले लगाती हैं तो उनकी वो नेल पेंट ख़राब हो जाएगी, बाद में लगाती हैं तो कुछ ना कुछ सामान उठाने में उनकी नेल पेंट ख़राब हो जाएगी या फिर अक्सर करके भूल जाती हैं। तो हमें क्या करना है, नेल पेंट लगानी है, उसके बाद एकदम चिल्ड पानी या फिर आप बर्फ़ वाला पानी लें, उसमें आप हाथ को डाल लीजिए। आप 5 से 10 सेकंड के लिए आप डालेंगे और आपकी नेल पेंट एकदम पक्की हो जाएगी। उसके बाद बिल्कुल भी नेल पेंट आपकी ख़राब नहीं होगी, फिर आप चाहे कितने भी काम करिएगा। अब चलते हैं आज की नेक्स्ट टिप की तरफ, जो कि है प्रेस की। प्रेस अक्सर करके सभी घर में होती ही होती है और सभी लोग प्रेस करते हैं। उससे क्या होता है कि प्रेस काफ़ी दिनों तक अगर हम यूज़ करते हैं तो वो थोड़ी सी गंदी सी होने लगती है, यानी कि किसी किसी कपड़े का कलर उस पर लगने लगता है। उसके बाद उसी प्रेस का अगर यूज़ हम वाइट कपड़े पर कर लें तो वो अपना जो कलर होता है वो वाइट कपड़े पर छोड़ देता है, जिससे कि वाइट कपड़ा ख़राब हो जाता है। इसके लिए हमें क्या करना चाहिए कि मंथली हमें इसे साफ़ करते रहना चाहिए। इसके लिए हम क्या करेंगे, टूथपेस्ट लेंगे, उसके ऊपर हम 2 चुटकी नमक डालेंगे और एक फॉर्म ले सकते हैं या फिर कॉटन का कपड़ा ले सकते हैं, उससे आप इसे हल्के हल्के हाथों से रफ़ कर दीजिए। इससे आप अपने प्रेस की क्लीनिंग कर सकते हैं। प्रेस एक इलेक्ट्रॉनिक सामान है तो यहाँ पर हम पानी का बिल्कुल भी यूज़ नहीं करेंगे, इसी तरीके से हम साफ़ करेंगे। मेरी जो प्रेस है उस पर एक कपड़ा चिपक गया था तो इस वजह से उसका दाग है, तो उसे हम स्क्रब नहीं कर सकते, वरना जो प्रेस के ऊपर कोटिन है वो ख़राब हो जाएगी। उससे क्या होगा, कपड़े और ज़्यादा चिपकने लगेंगे। तो इसकी जितनी भी गंदगी है वो सारी की सारी इस तरीके से साफ़ हो जाएगी। ये वाली टिप्स एंड trick बहुत ज़्यादा काम की है फ्रेंड्स, यकीन मानिएगा। आप लोग देख सकते हैं इस तरीके से मैंने प्रेस को पूरा सा साफ़ कर लिया है। जब आप प्रेस को पूरा अच्छे से रफ़ कर लें आप, उसके बाद आप कोई कॉटन का कपड़ा लेकर के उसे इस तरीके से पोंछ दें। पानी का बिल्कुल भी यूज़ ना करें, इस चीज़ का विशेष करके ध्यान रखें। तो आप लोग देख सकते हैं प्रेस एकदम से साफ़ हो चुकी है। इस जगह पर थोड़ा सा ये दाग है जो कि एक कपड़ा चिपक गया था प्रेस से, तो वो नहीं साफ़ हुआ है। इस तरीके से आप साफ़ करते रहेंगे तो वहाँ पर जो और भी कपड़े नहीं चिपकेंगे। तो फ्रेंड्स, आज मैंने जितनी भी आपके साथ टिप्स एंड trick को शेयर किया है उसमें से अगर आपको एक भी टिप अगर अच्छी लगी हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक ज़्यादा से ज़्यादा करना, ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो को शेयर कर देना और चैनल को सब्सक्राइब कर लेना।